अब हम आपको एक ऐसी रिपोर्ट दिखाने जा रहे हैं जिसको देख कर आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि बच्चे पढ़ाई करने के लिए कैसे खत्रों से खेल रहे हैं ये रिपोर्ट देखिए मुश्किले इनसान का होसला आफ जाती है स्वपन का परदा निगाहों से हटाती है गिर गया तो उठ संभल ए आदमी ठोकरे इनसान को चलना सिखाती है इस नदी को पार करना खत्रे से खेलने के बड़ाबर है इन छात्रों के जजबे को सलाम है जो खत्रों से खेल रहे हैं ये तस्वीरे जो आप देख रहे हैं ये वो जनून जजबे और साहस की मिसाल है जो आपको भी प्रेरित करता है वैसे तो मद्द्रदेश में लगातार हो रही वारिश ये नदी नाले उफान पर है फिर भी बच्चे इस उफंते नाले को पार करने के लिए मजबूर है ये वीडियो हर्दा के रहटगाओं तहसील का है जहां बच्चे उफंती नदी को पार कर स्कूल जा रहे हैं रोजजाना करीब 200 से ज़्यादा स्कूली करीब 12 गाओं के 70 से ज़्यादा स्कूली बच्चे नदी पार करके स्कूल जाते हैं लेकिन शासन प्रशासंत का इस और कोई ध्यान नहीं है तो क्या हमारे देश का ये भविश्य ऐसे ही संकटों का सामना करके पढ़ाई करेगा ये तस्वीर सूबे के स्यम शुराज सिंग चौहान भी देख रहे होंगे बूरो रिपोर्ट